ये Partnership का पार्ट फोर है। इससे पहले हम Partnership से तीन पार्ट पढ़ चुके हैं। तीनों पार्ट में हमने बहुत ही Important Questions को सीखा था। हमने इससे पहले वाले पार्ट में ऐसे प्रश्नों को सीखा था जिसमें मूलधन लगाने के बाद वापस निकाल लिया जा रहा था। आज हम ऐसे प्रश्नों को सीखेंगे जिसमें मूलधन निकाला भी जाता है, फिर वापस उसमें ऐड भी किया जाता है। आप बोर्ड पे देख रहे हैं, ए तथा बी ने क्रमशः सोलह हज़ार रुपया तथा बारह हज़ार रुपया लगाकर एक व्यापार आरंभ किया। तीन माह बाद ए ने पाँच हज़ार रुपया निकाल लिए, जबकि बी ने पाँच हज़ार रुपया और लगा दिए। इसके तीन माह बाद सी भी इक्कीस हज़ार रुपया लगाकर व्यापार में साझेदार हो गया। एक वर्ष बाद छब्बीस हज़ार चार सौ का लाभ में से बी का भाग कितना है? यहाँ तीन लोग हैं, ए, बी और सी है। ए जो है सोलह हज़ार रुपया लगाता है, टोटल टाइम है एक वर्ष मतलब बारह महीने का। तो सोलह हज़ार रुपया जो लगाता है, उसके तीन महीना बाद ए ने पाँच हज़ार रुपया निकाल लिया है। तो ये जो सोलह हज़ार है वो पहले तो तीन महीने तक चलेगा, तो हम इसे तीन से गुना कर देंगे, प्लस अब वो पाँच हज़ार रुपया निकाल लेता है तीन महीने बाद, तो सोलह हज़ार से अगर हम पाँच हज़ार को माइनस कर दें तो हमारे पास बचेगा ग्यारह हज़ार रुपया। ये ग्यारह हज़ार जो रुपया है वो नौ महीने तक चलेगा। टोटल बारह महीने का समय है। पहले वाला कैपिटल जो है तीन महीने तक चला था, अब पाँच हज़ार घटाने के बाद ग्यारह हज़ार जो है वो नौ महीने तक चलेगा। ये हो जाएगा हमारा ए का रेशियो। बी का निकालेंगे, बारह हज़ार रुपया है बी का कैपिटल, तीन महीने बाद बी ने पाँच हज़ार रुपया और लगा दिया। यहाँ पे लिखा हुआ है तीन महीने बाद ए ने पाँच हज़ार रुपया निकाल लिए, जबकि बी ने पाँच हज़ार रुपया और लगा दिए। तो पहले ये जो बारह हज़ार रुपया है वो तीन महीने तक चलेगा और प्लस पाँच हज़ार रुपया और लगा दिया है बी, तो बारह हज़ार प्लस पाँच हज़ार कितना होगा, सत्रह हज़ार। तो सत्रह हज़ार गुना नौ, ये जो है नौ महीने तक चलेगा। नौ तीन टोटल बारह महीने तक का समय है। हो गया हमारा बी का रेशियो। अब हम निकालेंगे सी का रेशियो। तीन महीने के बाद ए ने पाँच हज़ार रुपया निकाला था और बी ने पाँच हज़ार रुपया लगाया था, तो तीन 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 प्लस तीन यहाँ हो जाएगा सिक्स मंथ। आप ध्यान से समझेंगे, ये जो तीन है ये पहले वाला तीन है, इस तीन महीने के बाद ए पाँच हज़ार रुपया निकाला था और बी पाँच हज़ार रुपया लगाया था। फिर इसके तीन महीने बाद सी इक्कीस हज़ार रुपया लगाकर व्यापार में आया था। तो इस तीन महीने के बाद और तीन महीने बाद इक्कीस हज़ार रुपया लगाया था सी। तो तीन प्लस तीन छः, इस छः को हम बारह से माइनस करेंगे तो आएगा सिक्स मंथ। ये जो सिक्स मंथ है वो सिर्फ सी का कैपिटल चल रहा था। तो सी का कैपिटल कितना है, इक्कीस हज़ार रुपया। इससे हम गुना करेंगे किसको, छः को, ये हो जाएगा सी का रेशियो। अब हम इसे तोड़ लेंगे, सोलह हज़ार गुना तीन होता है अड़तालीस हज़ार और ग्यारह हज़ार गुना नौ होता है निन्यानवे हज़ार। अड़तालीस हज़ार और निन्यानवे हज़ार को अगर हम जोड़ेंगे तो हमारा मिलेगा वन फोर सेवन तीन जीरो।
ये हो गया हमारा ए का, बी का कितना होगा? बारह गुना तीन छत्तीस हज़ार रुपया और सत्रह गुना नौ एक सौ तिरपन। तो यहाँ से हो जाएगा छत्तीस हज़ार और यहाँ से हो जाएगा एक लाख तिरपन हज़ार। इन दोनों को अगर हम जोड़ेंगे, दोनों को जोड़ने से छत्तीस हज़ार और एक लाख तिरपन हज़ार को जोड़ेंगे तो मिलेगा एक लाख नवासी हज़ार। ये हो गया बी का और सी का इक्कीस हज़ार गुना छः है तो यहाँ से इक्कीस गुना छः एक सौ छब्बीस, तो यहाँ मिलेगा एक सौ छब्बीस तीन जीरो। ये हो गया हमारा तीनों का रेशियो। अब हम इसे कटा लेंगे, तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो। इक्कीस से कटा सकते हैं, इक्कीस सते एक सौ सैंतालीस, इक्कीस नवा एक सौ नवासी और इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस। हमें रेशियो मिल गया है सात अनुपात नौ अनुपात छः। अब हमें इस लाभ को बांटना और बी का भाग हमें बताना है, तो सबसे पहले हम इसका सम निकाल लेंगे। सात नौ और छः का सम कितना होगा? ट्वेंटी टू। ये ट्वेंटी टू हो गया। ये है टोटल लाभ two six four double zero. हमें निकालना है कि इसका बी का, तो बी का रेशियो ऊपर होगा तो नाइन ऊपर होगा और बाईस नीचे होगा। बाईस से इसे कटाएंगे, ये बारह सौ बार में कट जाएगा, तो हमें मिलेगा यहाँ से one zero eight double zero. ये हो जाएगा बी का प्रॉफिट। तो इस तरह के सवाल को हम इस मेथड से आसानी से बना सकते हैं। हम एक अगला टाइप का प्रश्न भी कर लेते हैं, वो प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार-बार पूछे जाते हैं। इस प्रश्न में दिया गया है कि ए तथा बी ने मिलकर साझेदार में एक व्यापार आरंभ किया तथा चौदह अनुपात पंद्रह के अनुपात में पूंजी लगाई। यहाँ पे कैपिटल दिया नहीं गया है, यहाँ पे कैपिटल का रेशियो दिया गया है। यदि इनके वार्षिक लाभांश का अनुपात सात अनुपात छः हो तथा ए ने अपना धन दस महीने के लिए निवेश किया हो तो बी ने अपना धन कितने महीने के लिए लगाया था। यहाँ पे ए जो है चौदह है इसका रेशियो और बी का रेशियो पंद्रह है। ये उनका मूलधन है, ये उनका कैपिटल है। कहा गया है कि ए ने अपना धन दस महीने के लिए लगाया है। ए जो है दस महीने के लिए लगाया है, टेन मंथ के लिए अपना कैपिटल लगाया है। और बी जो है वो कितना महीने के लिए कैपिटल लगाया है वो हमें नहीं पता है। हम मान लेते हैं एक्स मंथ के लिए ये बी के अपना कैपिटल लगाया था। यहाँ पे कहा गया है कि उनके लाभांश का अनुपात मतलब लाभ का अनुपात सात अनुपात छः है। यहाँ पे इसका कैपिटल चौदह है जो कि दस महीने के लिए लगा था। ये प्रॉफिट का रेशियो हुआ ए का, और इसका जो कैपिटल पंद्रह है जो मान लेते हैं एक्स महीने के लिए लगा था, ये बराबर है सात अनुपात छः के। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं एक सौ चालीस बटा पंद्रह एक्स इक्वल टू सात बटा छः। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, एक्स का वैल्यू यहाँ से मिल जाएगा तो पंद्रह गुना सात यहाँ होगा एक सौ पाँच एक्स इक्वल टू एक सौ चालीस गुना छः। यहाँ से एक्स का वैल्यू निकालेंगे एक सौ चालीस गुना छः बटा एक सौ पाँच। ये हो गया। पाँच से अगर कटाएंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, ये अट्ठाईस बार में कटेगा और सात तिरी इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, यहाँ से तीन दूनी छः, ये हो गया चार दूनी आठ, मतलब आठ महीने के लिए जो है बी ने अपना धन लगाया था। इस तरह के क्वेश्चन भी बार बार पूछे जाते हैं, तो हम इसे इस तरह बना सकते हैं। आज हमने जो दो टाइप के प्रश्न सीखे, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में रिपीट किए जाते हैं।